हमारे शरीर के अंदर में तीन चीज़ें बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं। सबसे पहले नंबर पे हमारी इम्यूनिटी, यानी कि हमारी रोग प्रतिरोधक क्षमता। दूसरे नंबर पे हमारी हड्डियाँ, और तीसरे नंबर पे अगर बात करें तो हमारी स्किन, यानी कि हमारी त्वचा। अगर हमारी स्किन बहुत अच्छी है, स्किन पे हमारी ग्लो है, स्किन बेदाग है, स्किन पे पिंपल्स नहीं है, स्किन हमारी खुरदरी नहीं है, स्किन हमारी ऑयली नहीं है, यानी कि स्किन अगर हमारी बिल्कुल परफेक्ट है तो हमारा लुक बहुत अच्छा एकदम रहता है, हम एकदम स्मार्ट दिखते हैं, सुंदर दिखते हैं। सेकंड नंबर पे अगर बात करें तो हड्डी, अगर हमारी हड्डियाँ मजबूत हैं, उनमें लचीलापन है, मजबूती है, एक तरह से स्ट्रोंगनेस बहुत ज़्यादा है, और घुटने और हमारे जितने भी जोड़ होते हैं शरीर के वो सारे एकदम सही हैं, तो हड्डियों रिलेटेड प्रॉब्लम हमें नहीं आएगी। अब तीसरे नंबर पे बात करते हैं हमारी इम्यूनिटी की, यानी कि रोग प्रतिरोधक क्षमता, यानी कि मौसम के अंदर जब भी बदलाव होता है तो जिनकी लो इम्यूनिटी होती है, यानी कि डाउन इम्यूनिटी जिनकी होती है, तो ऐसे लोगों के शरीर के अंदर में cough, cold, viral fever, infection, ऐसी ऐसी प्रॉब्लम्स हमेशा देखने को मिलती हैं। तो दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि अगर आपकी इम्यूनिटी डाउन है और इम्यूनिटी डाउन होने की वजह से आपके शरीर में आए दिन, यानी कि जब भी मौसम बदलता है, कोई ना कोई रोग घेरे रहता है आपको, कोई ना कोई रोग आपके शरीर में आता जाता रहता है, और इसके साथ में अगर आपकी हड्डियाँ कमज़ोर हो जाती हैं बहुत ज़्यादा वीकनेस की वजह से या फिर किसी और रीज़न की वजह से, और उसके साथ साथ में स्किन रिलेटेड प्रॉब्लम भी अगर आपके शरीर में रहती हैं, तो आज आपके बीच में एक बहुत ही बेहतरीन ये छोटा सा उपाय लेके प्रेजेंट हूँ। बस आपने करना सिर्फ इतना है कि जब भी आप एप्पल का यूज करेंगे तो एप्पल का यूज आप करिए छिलका उतार के, और जितने भी उसके छिलके रहेंगे ना, उन सारे के सारे छिलकों को आप छाँव में सुखा लीजिए। डेली जब आप एक एप्पल खाएंगे तो एक एप्पल का आपने छिलका उतार लेना है, छिलका उतार के आपने उसको छाँव में डाल देना है किसी बर्तन से, किसी बड़े सारे बर्तन में, चौड़े मुंह वाले बर्तन में। उसके बाद एप्पल खाइए। अगले दिन फिर ऐसे ही करना है, यानी कि जब पंद्रह बीस दिन तीस दिन आपको हो जाएंगे एप्पल खाते खाते, और कम से कम पच्चीस से तीस एप्पल्स के छिलके आपने छाँव में डाले हैं सूखने के लिए, जब वो सूख जाएंगे अच्छे से तो आप उसके बाद उसको कूट के उसका पाउडर बना के और कपड़ छान करके या फिर छन्नी में से छान के किसी बर्तन में डाल के आप रखिए। दोस्तों, इसके अंदर वो गुण हो जाते हैं जो एप्पल के अंदर नहीं पाए जाते। एप्पल से भी कई गुना ज़्यादा उसके गुण बढ़ जाते हैं उसके छिलके, यानी कि सूखे हुए छिलके के अंदर। उसके अंदर विटामिन ए और विटामिन सी भरपूर मात्रा में पैदा हो जाता है जैसे वो ड्राई फॉर्म में जाता है। ये चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ। और साथ में आपकी इम्यूनिटी को स्ट्रोंग करने वाले गुण उसके अंदर भरपूर मात्रा में भर जाते हैं, तो इसलिए आप इसका सेवन ज़रूर करें। अब सेवन करने का तरीका यहाँ पे मैं बता देता हूँ। सुबह खाली पेट आपने सेवन करना है, आधा चम्मच सुबह, आधा चम्मच शाम को खाली पेट आप गुनगुने पानी के साथ इसका सेवन करिए। बड़ी ज़बरदस्त चीज़ है, आपको ये सारे के सारे ढेरों फ़ायदे मिलेंगे। और इसके साथ में पाचन भी आपका दुरुस्त रहेगा, माइंड भी आपका अच्छे से काम करेगा, यानी कि थकान नहीं होगी आपके शरीर में। जो डलनेस होती है, यानी कि जिनके शरीर में बिल्कुल भी एक्टिवनेस नहीं है, एनर्जी बिल्कुल नहीं है, तो ऐसे लोगों के शरीर में एनर्जी भी रहेगी, आपका ब्लड सर्कुलेशन भी अच्छा रहेगा, आपका डाइजेस्टिव सिस्टम भी अच्छा रहेगा। ये सारी की सारी जितनी भी तमाम जितने भी इश्यूज रहते हैं हमारी बॉडी के अंदर, हमारे शरीर के अंदर, आपको स्किन रिलेटेड, हड्डियाँ रिलेटेड और इम्यूनिटी रिलेटेड जितनी भी तमाम तरह की प्रॉब्लम है वो सारे के सारे अपने आप दूर होंगे। और इसके अलावा अन्य जिन जिन प्रॉब्लम्स के बारे में मैंने जिक्र किया था वो सारे की सारी तमाम प्रॉब्लम्स भी आपकी बिल्कुल हंड्रेड परसेंट रूप से दूर हो जाएंगी और आप एकदम फिट और एनर्जेटिक महसूस करेंगे इसके सेवन करते करते। तो दोस्तों, अगर I hope कि आपको जानकारी पसंद आई होगी। अगर जानकारी अच्छी लगे तो जानकारी को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे वाले बटन को दबा लें ताकि ऐसी ऐसी इन्फॉर्मेटिव जानकारी आपको हमेशा फ्यूचर में मिलती रहे। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही है। वीडियो को एंड तक देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद।